हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं आमसभा को संबोधित कर रहे थे उन्होंने गुरुवार को फलोधी से कॉंग्रिस के प्रचार अभियान का आगाज किया इसके साथ ही उन्होंने आज लोहावट बावडी और पिपार रोड में भी जनसभाव को संबोधित किया उन्होंने यहाँ भाश्पा मोधी और वसंदरा पर जम कर निशाना साथा गहलोत ने कहा कि देश के पिये मोधी ने कहा था कि 70 साल कॉंग्रिस को दिये मुझे 50 दिन दे दो अगर देश के हालात नहीं बदले तो मुझे चवराहे पर लटका देना गहलोत ने कहा कि आज देश का हर चवराह पिये मोधी का इंतजार कर रहा है उन्हेंने कहा कि भाश्पा ने सोचल मीडिया का दुरुप्य किया तता निमनस्तर की बाते लिखते हैं आज तो CVI के आफिस में भी छापे पढ़ने लगे हैं उन्हेंने कहा कि नोट बंदी से लोगों को भारी परिशानी हुई और काला धन भी नहीं आया युवा रोजगार के लिए भटक रहे हैं और मैलाय असुरक्षित है उन्हेंने कहा कि भाश्पा सरकार ने प्रदेश में कॉंग्रेस सरकार की परियोजनाय बंद कर दी लेकिन मैं जीतने के बाद भी भाश्पा की योजनाय बंद नहीं करूँगा इससे पहले गलोट सुबह करीब 11 बचे हेलिकॉप्टर से फलोधी हवाई पट्टी पहुचे जहां बड़ी संख्य में कॉंग्रेस पता दिकारियों और कारे करताओं ने गलोट का स्वागत किया जोधपूर से जागरूप टीवी की रिपोर्ट